प्रिय छात्रों नमस्कार। आइए आज हम पढ़ेंगे प्रकाशिकी में अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का निर्माण। ठीक, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको यदि आप नहीं समझेंगे तो इसके आगे का टॉपिक आपको अच्छे से समझ नहीं आएगा, क्योंकि जितने भी हम आगे फार्मूला पढ़ेंगे, लेंस सूत्र है, दर्पण सूत्र है, अपवर्तन सूत्र है, लेंस निर्माता सूत्र है, वे सभी चीज़ों में इसका उपयोग होने वाला है। मतलब प्रतिबिंब कैसे बनता है ये हमें पता रहना चाहिए, तब हम आगे को बहुत आसानी से समझ सकते हैं। तो पिछला वीडियो आप नहीं देखे तो उस वीडियो को जरूर देखें, उसमें आपको दर्पण से संबंधित पूरी डेफिनेशन आपको अच्छे से मिल जाएगा। ठीक, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे Physics 12th का Playlist बना है, या वीडियो के अंत में भी आपको Playlist का लिंक मिल जाएगा, उसे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे हम इसी तरह के नए नए वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का निर्माण। ठीक, इसमें छह कंडीशन मैं ले के रखा हूँ, ठीक, वस्तु की स्थिति लेके रखा हूँ और तीन चित्र बनाए हूँ। फिर अगला जो तीन चित्र है इसको मिटाने के बाद बनाऊंगा। तो फर्स्ट स्थिति है, देखिए वस्तु की स्थिति, वस्तु कहाँ पे है उसके कंडीशन को मैं यहाँ पे लिख के रख दिया हूँ। फिर अब इसके हिसाब से हम देखिए इसको आसानी से बना सकते हैं, प्रतिबिंब की स्थिति निकाल सकते हैं, प्रतिबिंब का आकार निकाल सकते हैं और उसकी प्रकृति बता सकते हैं। तो इसको बताने से पहले छोटा सा एक बेसिक है, देख लीजिए उसको। जैसे ये हमारा क्या है, एक अवतल दर्पण है, क्या है, एक अवतल दर्पण है और इसका एक ध्रुव है पी, ठीक, और यह है इसका मुख्य अक्ष है। अब यहाँ से एक किरण आपतित होता है मुख्य अक्ष के समांतर, ठीक। अब हम पिछले डेफिनेशन में हम पढ़े थे इसको कि वो जो किरण है वो मुख्य फोकस से होके जाता है, लेकिन वो मुख्य फोकस से होके कैसे जाता है उसको देखिए। यदि मान लीजिए ये पूरी तरह से एक सर्कल है, गोला है इस तरह से, तो गोला का वक्रता केंद्र कौन होगा, ये वाला होगा गोला का केंद्र, ठीक, ये होगा इसका केंद्र। अब ध्यान दीजिए, ठीक, ये हुआ गोले का केंद्र। और हम प्रकाश के परावर्तन में पढ़ चुके हैं कि ये आपतित किरण और ये परावर्तित किरण और विलंब क्या होता है, तल के लंबवत होता है, ठीक, चाहे तल वक्रीय हो चाहे तल समतल हो। तो यहाँ पे जो तल है वो क्या है, एक गोले के रूप में है, इस तरह से सर्कल के रूप में है। तो इसका जो ये है, मान लीजिए इसको हम त्रिज्या बोलते हैं, तो त्रिज्या क्या होगा, किसी भी परिधि पर त्रिज्या जो रहता है वो हमेशा लंबवत होता है, ठीक, परिधि पर त्रिज्या जो रहता है वो हमेशा लंबवत होता है। अब हम प्रकाश के परावर्तन के नियम से जानते हैं।
आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों हमेशा बराबर होते हैं, अर्थात जितने कोण से आपतित होगा किरण उतने ही कोण से परावर्तित होगा। लेकिन हमको अभिलंब ढूंढना है। क्या ढूंढना है? अभिलंब। एक बात यहीं पे आप फिर सोच सकते हैं कि अभिलंब भी क्या होता है, जहाँ पे किरण आपतित हुआ रहता है उसी पॉइंट में वो भी रहता है। ठीक, प्रकाश के परावर्तन के नियम में हम पढ़ चुके हैं कि अभिलंब, परावर्तित किरण और आपतित किरण तीनों एक ही तल में होते हैं। मतलब किरण जिस तल में आपतित होता है वहीं से अभिलंब निकलता है। ठीक, तो ये किरण यहाँ पे आपतित हुआ तो यहाँ से अभिलंब निकलेगा। अब ये किधर जाएगा भाई? ये है इसका सेंटर सी, तो क्या होगा, ये सेंटर सी की ओर आएगा, मतलब वक्रता केंद्र सी की ओर आएगा। ठीक, क्यों? क्योंकि ये वृत्त की त्रिज्या बनेगा। वृत्त में हम बहुत सारे त्रिज्या ले सकते हैं इस तरह से, ठीक इस तरह से, और सभी त्रिज्या परिधि के कितने होते हैं, लंबवत होते हैं, मतलब परिधि के साथ नब्बे अंश का कोण बनाते हैं। तो ये हुआ इसका अभिलंब। इसको मुख्य अक्ष पूरा खींच देता हूँ मैं। अभिलंब निकाल लिए, मतलब जिस तल में किरण आपतित होता है वहीं पे अभिलंब होता है, और अभिलंब कहाँ आता है, वक्रता केंद्र सी पर आता है। अब फिर हम जानते हैं कि जितने कोण से किरण आपतित हुआ है, ये आपतन कोण है, उतना ही परावर्तन कोण आर भी होता है। मतलब आपतन कोण और परावर्तन कोण सदैव बराबर होते हैं, तो ये आपतन कोण होगा तो इतने ही एंगल से क्या होगा, ये परावर्तित होगा इस तरह से। और यहाँ पे जो मिलता है उसको हम कहते हैं मुख्य फोकस एफ। समझ आया आपको? ठीक, उसमें नहीं बताया था मैं जानबूझ के। इसमें देखिए ये आपतित किरण है और जितने कोण से ये किरण आपतित हुआ है उतने ही कोण से क्या होगा, ये परावर्तित होगा। प्रकाश के परावर्तन के नियम से आपतन कोण और परावर्तन कोण सदैव बराबर होते हैं। ठीक, अभिलंब हमेशा सी और आपतन आपतित किरण के बिंदु से ही होता है। ठीक, सी और ये आपतित किरण के बिंदु यहाँ से। ठीक, ये समझ आया आपको? ठीक, अब चलिए देखते हैं इसमें। ठीक, ये बहुत अच्छा चीज़ है, इसको समझ लीजिए। ठीक, तो इसे आप नोट कर सकते हैं, इसको मिटाऊंगा फिर इस चित्र के बारे में हम बात करेंगे। चलिए देखिए, पहला वाला हमारा अवतल दर्पण है, इस तरह से ये अवतल दर्पण है। ठीक, अब इस कंडीशन में बोल रहा है कि वस्तु कहाँ पे स्थित होगा भाई, वस्तु अनंत में स्थित होगा। तो अनंत में जब वस्तु है तो अनंत से प्रकाश किरण आ रहा है, जैसे सूर्य से प्रकाश किरण आता है तो अनंत में है, तो अनंत से प्रकाश किरण जो आ रहा है तो अनंत से जब प्रकाश किरण आता है तो हमेशा समांतर आता है वो। ठीक, तो एक प्रकाश किरण इस तरह से अनंत से आके आपतित हुआ इस तरह से, ठीक, ये इस तरह से, और सेकंड प्रकाश किरण नीचे तरफ से भी आपतित हुआ इस प्रकार। अब ये आपतित किरण है और ये भी आपतित किरण है। अभी मैं आपको बताया हूँ कि मुख्य अक्ष के समांतर जब कोई किरण आपतित होता है तो वो फोकस से होके जाता है, अर्थात ये किरणें फोकस से होके जाएगा और ये भी किरणें क्या होगा, फोकस से होके जाएगा। ठीक है, आपतित किरणें और ये परावर्तित किरणें, ये परावर्तित किरणें। यहाँ पे आपको अभिलंब बनाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ हम इसमें देखेंगे प्रतिबिंब की स्थिति। तो अब प्रतिबिंब दो किरणों के बीच में बनता है। जब दो किरण परावर्तित होते हैं और परावर्तित होने के बाद जिस बिंदु पे जाके मिलते हैं वही उसकी प्रतिबिंब होती है। अर्थात ये किरण आपतित हुआ, यहाँ से परावर्तित हुआ, ये किरण आपतित हुआ, यहाँ से परावर्तित हुआ, दोनों इस पॉइंट में मिले तो ये होगा प्रतिबिंब की स्थिति। ठीक, वस्तु अनंत से आ रहा है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ पे बन रहा है? मुख्य फोकस पे बन रहा है। ये मुख्य फोकस यहाँ पे आप ले सकते हो वक्रता केंद्र सी। ठीक, तो प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है? मुख्य फोकस में बनता है। और वस्तु अनंत से आता है लेकिन प्रतिबिंब बहुत छोटा बनता है, बिंदु के आकार का, और ये वास्तव में मिल रहा है देखिए, तो ये वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा। ठीक, तो देखिए प्रतिबिंब की स्थिति, प्रतिबिंब कहाँ पे है? मुख्य फोकस पर। तो इसको लिख लीजिए मुख्य फोकस पर, मुख्य फोकस पर। ठीक, प्रतिबिंब का आकार यहाँ से अलग है, यहाँ से प्रतिबिंब का आकार, प्रतिबिंब बहुत छोटा है, बहुत छोटा, बहुत छोटा, मतलब बिंदु आकार, बिंदु के आकार का। ठीक, प्रकृति थोड़ा दूर में लिख देता हूँ इसको। प्रकृति, प्रकृति क्या होगा भाई? वास्तविक होगा कि आभासी होगा? प्रकृति होगा वास्तविक। ठीक, प्रकृति क्या होगा? वास्तविक होगा, क्योंकि ये किरणें अपने आप मिल रहा है, इसमें किसी भी तरह के हमको अपने तरफ से मिलाना नहीं पड़ रहा है। जब हम अपने तरफ से किसी किरण को मिलाएंगे तब वो होगा आभासी। सेकंड, अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में, तो सबसे पहले तो मैं इसमें एक वक्रता केंद्र ले लेता हूँ। ये है इसका मुख्य फोकस एफ और ये है इसका वक्रता केंद्र सी। अब वस्तु अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में स्थित है, मतलब समझो इधर बहुत अनंत है और ये वक्रता केंद्र है, तो इसके बीच में हम वस्तु ले लेते हैं इस तरह से ए और बी। ठीक, ये जो वस्तु है वो यहाँ पे समझो ये अनंत है और ये वक्रता केंद्र है, अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में स्थित है। अब इससे एक किरण गुजरेगा जो मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होगा, मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होगा, और मुख्य अक्ष के समांतर जब किरण आपतित होता है तो वो कहाँ से होके परावर्तित होता है? फोकस से होके, तो मुख्य फोकस से होके वो परावर्तित हो जाएगा। दूसरा किरण, ठीक, ए से निकलने वाला दूसरा किरण क्या होगा? ठीक, इसको बढ़ा देता हूँ मैं। ए से निकलने वाली दूसरी किरण वक्रता केंद्र से होके गुजरेगा। ठीक, अब ध्यान दीजिए, इसको थोड़ा सा अलग से चित्र समझिए। ठीक, यदि ये किरण यहाँ से आपतित हो रहा है, ये वक्रता केंद्र सी है, तो यहाँ से वक्रता केंद्र सी से यदि किरण गुजरता है, आपतित होता है, तो ये परावर्तित किस दिशा में होगा? अब सबसे पहले देखिए, ये आपतित किरण है, मतलब यहाँ पे बिंदु आपतित हो रहा है, तो आपतित बिंदु और ये वक्रता केंद्र सी, इसी में तो अभिलंब होता है ना, इसी में अभिलंब होता है। जैसे यहाँ पे इसका अभिलंब यहाँ से यहाँ होगा, यहाँ से इसका अभिलंब ऐसे होगा, तो यहीं पे तो अभिलंब होता है, और अभिलंब होता है अर्थात आपतित किरण अभिलंब के समांतर है, तो परावर्तित भी कैसा होगा वो, ठीक। देखिए थोड़ा भी यहाँ पे एंगल नहीं बन रहा है, तो परावर्तित भी उसी दिशा में हो जाएगा बिना कोण बनाए, ठीक। तो यहाँ से जब किरण आपतित होता है सी से इस तरह से, ठीक, तो सी से जब आपतित होता है तो इसी दिशा में क्या होता है, वो परावर्तित हो जाता है, और ये परावर्तित हो रहा है और ये परावर्तित हो रहा है, दोनों यहाँ पे मिल रहा है, तो ए का प्रतिबिंब बनेगा ए डैश अर्थात यहाँ पे, और ये होगा बी डैश। तो वस्तु से छोटा बन रहा है इस बार, ठीक, वस्तु बड़ा है देखिए और प्रतिबिंब छोटा है, लेकिन वस्तु के नीचे की ओर है, मतलब उल्टा है, और क्या है, वास्तविक है, और कहाँ पे है, वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में स्थित है। तो इसको हम लिख सकते हैं प्रतिबिंब की स्थिति। प्रतिबिंब की स्थिति मतलब प्रतिबिंब क्या है, सी और एफ के बीच में, ठीक, सी और एफ के बीच में, सी मतलब वक्रता केंद्र, एफ मतलब मुख्य फोकस, उसके बीच में। उसके बाद प्रतिबिंब का आकार वस्तु से छोटा, वस्तु से छोटा। फिर प्रकृति, प्रकृति क्या होगा भाई, वास्तविक ही होगा, वास्तविक और उल्टा लिख लेना, वास्तविक और उल्टा, वास्तविक और उल्टा, ठीक। प्रकृति क्या होती है इसकी, वास्तविक और उल्टा होती है। तीसरा, वस्तु इस बार वक्रता केंद्र पर स्थित है। तीसरा नंबर में क्या है, वस्तु जो है वो वक्रता केंद्र में स्थित है। यहाँ पे हम सी ले लेते हैं, यहाँ पे हम ले लेते हैं एफ, और वस्तु जो है वो वक्रता केंद्र मतलब यहाँ पे सी में स्थित है, ठीक। तो इससे आपतित होने वाला पहला किरण होगा ये इस तरह से। अब ये किरण हमेशा मुख्य फोकस से होकर गुजरेगा, यहाँ से परावर्तित होगा, ठीक। अब दूसरा किरण क्या होगा, सी से होके तो नहीं गुजर सकता, इसलिए उसको हम क्या करेंगे, फोकस से होके गुजारेंगे। तो दूसरा किरण मुख्य फोकस से होके गुजरता है इस तरह से। सिंपल है, देखिए जब प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होता है तो मुख्य फोकस मतलब एफ से होके परावर्तित होता है। अब यदि प्रकाश किरण मुख्य फोकस में होके गुजरता है तो वो मुख्य अक्ष के समांतर क्या हो जाएगा, परावर्तित हो जाएगा, ठीक। सिंपल, ठीक, इस तरह आपतित होता है मुख्य अक्ष के समांतर, तो ये परावर्तित होता है फोकस से होके जाके। अब यहाँ से यदि प्रकाश किरण आपतित हो रहा है तो ये मुख्य अक्ष के समांतर परावर्तित हो जाएगा, ठीक। तो दोनों किरणें कहाँ पे मिल रहे हैं, देखिए दोनों किरणें मिल रहे हैं यहाँ पे, ठीक। वस्तु ए है, ये ए है, तो ये हो जाएगा, ये सी है, है? वस्तु का नाम है ए और बी, तो इसको हम दे सकते हैं नाम ए डैश। अब प्रतिबिंब बनाना है आपको, तो प्रतिबिंब इस तरह से बनेगा, ठीक। तो जहाँ पे हम वस्तु लिए थे वहीं पे इसका प्रतिबिंब बन रहा है, अर्थात वस्तु की स्थिति वक्रता केंद्र में है तो प्रतिबिंब भी वक्रता केंद्र में बन रहा है, लेकिन वस्तु से उल्टा बन रहा है, वस्तु के बराबर बन रहा है और क्या है, वास्तविक है, ठीक। इसको लिख सकते हैं हम वक्रता केंद्र पर। तो प्रतिबिंब की स्थिति, मुख्य प्रतिबिंब की स्थिति कहाँ पे है इस बार, वक्रता केंद्र पर है, ठीक। वक्रता केंद्र पर सी पर लिख देता हूँ मैं डायरेक्ट, सी मतलब वक्रता केंद्र। और प्रतिबिंब का आकार वस्तु के बराबर, वस्तु के बराबर, वस्तु के बराबर। प्रकृति, प्रकृति क्या होगा, वास्तविक और उल्टा, ठीक, वास्तविक और उल्टा ये। अब तीन चित्र के बाद चौथा चित्र बनाने के लिए जगह नहीं है, इसलिए इसको आप नोट करना चाहते हैं तो नोट करिए। सिर्फ ये तीनों चित्र बस मिटाऊंगा, फिर इन तीनों के लिए वहाँ पे चित्र बनाऊंगा, ठीक। इसके बाद देखते हैं हम चौथा नंबर के लिए। तो चौथा नंबर में वस्तु कहाँ पे है, देखिए वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस के बीच में, ठीक। यहाँ पे ले लेता हूँ मैं वक्रता केंद्र सी और यहाँ पे ले लेता हूँ मुख्य फोकस एफ। अब इन दोनों के बीच में वस्तु स्थित है, वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस के बीच में, मतलब यहाँ पे, ठीक। ये वस्तु ए और ये बी, वस्तु ए बी स्थित है वक्रता केंद्र और एफ के बीच में। तो फिर देखिए एक किरण तो क्या होगा, मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होगा और मुख्य फोकस से होके क्या होगा, वो परावर्तित होगा, ठीक। इस तरह से होगा ये बी, ये इस तरह से परावर्तित हो जाता है मुख्य फोकस से होके। अब दूसरा किरण, दूसरा किरण क्या होगा, दूसरा किरण को हम ऐसा मान के चलेंगे कि वो वक्रता केंद्र से होके आपतित हो रहा है, ठीक। वक्रता केंद्र हमारा यहाँ पे है, अर्थात ये वक्रता केंद्र है तो यहाँ से होके ये आपतित हो रहा है इस तरह से, ठीक। ये यहाँ से निकलेगा, लेकिन हमको लगेगा कि वक्र ऐसे जा रहा है, कहाँ से, वक्रता केंद्र से होते हुए। अब जब किरण वक्रता केंद्र से होते हुए आपतित होता है तो उसी दिशा में परावर्तित होता है वो, तो ये क्या हो जाएगा, इसी दिशा में परावर्तित होगा इस तरह से, ठीक, यहाँ इस तरह से। तो वस्तु का प्रतिबिंब बना ये यहाँ पे, वस्तु से बड़ा बन रहा है, ये होगा ए डैश और ये होगा बी डैश। अब वस्तु की स्थिति देखिए, प्रतिबिंब बना ए डैश बी डैश, वस्तु से बड़ा बन रहा है, वस्तु की स्थिति क्या है, अब वक्रता केंद्र और इधर क्या होता है, अनंत होता है, वक्रता केंद्र और अनंत के बीच में है, और प्रतिबिंब है वस्तु से बड़ा, वास्तविक है और उल्टा है, तो इसका क्या होगा, वस्तु की स्थिति, प्रतिबिंब की स्थिति, ठीक, अनंत और सी के बीच में, सी के बीच में ये अनंत का चिन्ह है। प्रतिबिंब का आकार वस्तु से बड़ा, वस्तु से बड़ा। प्रकृति वास्तविक और उल्टा, सब में वास्तविक बनेगा, बस लास्ट बस में आभासी बनता है। ठीक, चौथा, चौथा के बाद पांचवा चित्र भी बना दिए हैं हम। पांचवा कहाँ पे स्थित है भाई? मुख्य फोकस पर स्थित होगा। पांचवा क्या है? मुख्य फोकस पर स्थित होगा। तो मुख्य फोकस पर स्थित होगा अर्थात यहाँ पे वस्तु स्थित होगा ए और बी, ए और ये बी, और इसको हम देते हैं मुख्य फोकस एफ, और यहाँ पे होगा ये वक्रता केंद्र सी। अब फिर पहला किरण मुख्य अक्ष के समांतर ही आपतित होगा। ठीक, पहला किरण जो है वो हमेशा मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होता है और परावर्तित होने के बाद मुख्य फोकस से होके जाता है इस तरह से। ये फोकस है, यहीं से होके जाएगा, चाहे वस्तु आप छोटा लो चाहे बड़ा लो, मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होगा और मुख्य फोकस से होके परावर्तित होगा वो। दूसरा किरण हम क्या करेंगे भाई, सी से आ रहा है ऐसा मानेंगे, तो दूसरा किरण क्या होगा, ठीक, ये थोड़ा बड़ा कर देता हूँ इसको। ठीक, यहाँ से जो निकलने वाला सेकंड किरण है वो ऐसा रहना चाहिए कि हमको लगेगा कि वो सी से आ रहा है, मतलब वक्रता केंद्र से आ रहा है, और वक्रता केंद्र से जो किरण आपतित होती है वो उसी मार्ग में परावर्तित होती है, मतलब ये इस तरह से परावर्तित होगा। दोनों किरणें देखिए एक दूसरे के समांतर है, यहाँ पे आपको अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन स्केल में इसको अच्छे से बनाओगे तो ये दोनों किरणें क्या होंगे, एक दूसरे के समांतर परावर्तित होंगे, और कहाँ पे जाके मिलेंगे भाई, ये अनंत में जाके मिलेंगे। ठीक, तो इसका प्रतिबिंब बनेगा अनंत में। जब वस्तु मुख्य फोकस में होता है तो उसका प्रतिबिंब अनंत पर बनता है। कहाँ बनता है? अनंत पर। तो मुख्य फोकस पर वस्तु रखा है तो प्रतिबिंब की स्थिति होती है अनंत पर, अनंत, अनंत पर, ऐसे ये अनंत का चिन्ह है। प्रतिबिंब का आकार वस्तु से बहुत बड़ा होता है। ठीक, वस्तु से बहुत बड़ा है, से बहुत बड़ा, वस्तु से बहुत बड़ा होता है प्रतिबिंब का आकार। प्रकृति, प्रकृति क्या हो जाएगा, अनंत में जाके मिलेंगे वो, तो प्रकृति होगा वास्तविक ही होगा, हाँ वास्तविक और उल्टा। वस्तु ऊपर है प्रतिबिंब नीचे बनेगा, वास्तविक और उल्टा। ये हुआ पांचवा नंबर का। छठवां, इस बार वस्तु मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच में स्थित है, मतलब ये हम फिर मुख्य फोकस लिए एफ, यहाँ पे ले लेते हैं हम एफ और ये ले लेते हैं हम सी। इस बार जो वस्तु है वो फोकस और ध्रुव के बीच में स्थित है, मतलब यहाँ पे, ठीक, ये ए और ये वस्तु का नाम बी है।
अब ए से चलने वाले पहली किरण मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होती है और परावर्तित होने के बाद मुख्य फोकस से होके जाता है, मतलब एफ से होके वो परावर्तित होता है। ठीक, ए से चलने वाली पहली किरण मुख्य अक्ष के समांतर होती है आपतित और परावर्तित होने के बाद मुख्य फोकस से होके गुजरता है वो। दूसरा किरण को हम मानेंगे कि वो सी से आ रहा है, मतलब सी से इस तरह से ऐसे आपतित हो रहा है। ठीक, यहाँ से निकलेगा, लेकिन वो लगेगा हमको कि सी से सी के सी से ऐसे निकल रहा है वो। ठीक, तो ये किरण है। अब फिर हम जानते हैं सी पर जो किरण आपतित होती है वो क्या होती है, उसी दिशा में परावर्तित होती है, तो इसी दिशा में क्या होगा, ये परावर्तित हो जाएगा। अब हमको इसमें प्रतिबिंब निकालना है, तो प्रतिबिंब बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इस दोनों किरण को पीछ ऐसे आगे की ओर बढ़ाएंगे। ठीक, अपने मन से हम इसको आगे की ओर बढ़ाएंगे, तो हम इसको ऐसे आगे की ओर बढ़ाएंगे इस तरह से, और इस किरण को भी हम आगे की ओर इस तरह से बढ़ाएंगे ये, तो यहाँ पे बनेगा इसका प्रतिबिंब ये। ठीक, ये ए डैश और ये होगा बी डैश। तो वस्तु ए बी का बड़ा प्रतिबिंब बना इस बार। ठीक, देखिए ए डैश और बी डैश। अब हम इस प्रतिबिंब को कैसे प्राप्त किए हैं, इसको हम अपने मन से मिला है। यहाँ तक तो देखिए, यहाँ तक अपने आप बन रहा था, लेकिन यहाँ पे ये परावर्तित हुआ तो हम इस दोनों किरण को ऐसे आगे की ओर बढ़ाए हैं, तब वो जाके मिला ए डैश में, अर्थात इस प्रतिबिंब को कहेंगे हम वास्तविक प्रतिबिंब, वस्तु से बड़ा है। तो देखिए इसमें स्थिति कैसे प्राप्त होगा, वस्तु मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच में स्थित है, प्रतिबिंब कहाँ, प्र-, प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगा भाई, ये दर्पण है और इसके सामने में कोई वस्तु रखा होता है, तो ए बी क्या है, दर्पण के सामने में है, प्रतिबिंब कहाँ पे बन रहा है, दर्पण के पीछे में बन रहा है, तो इसको हम लिख सकते हैं दर्पण के पीछे में, दर्पण के पीछे। ठीक, फिर प्रतिबिंब का आकार वस्तु से बड़ा बनता है, वस्तु से बड़ा, बहुत बड़ा तो नहीं लिख सकते, वस्तु से बड़ा। प्रकृति, वस्तु इधर ऊपर में स्थित है और प्रतिबिंब भी ऊपर बन रहा है, तो प्रकृति हम लिख सकते हैं सीधा है। क्या है, प्रतिबिंब सीधा है और हम अपने मन से मिला है, इसलिए क्या होगा, वो आभासी होगा। तो इसको लिख लेना आभासी, आभासी और सीधा, आभासी और सीधा। इस तरह से ये छह हैं। ठीक, छह अवतल दर्पण है जिसमें प्रतिबिंब निर्माण हम अच्छे से समझ चुके हैं और मुझे लगता है कि आपको भी अच्छे से समझ आ गया होगा। तो इसे आप अच्छे से देख लीजिए और फिर भी समझ नहीं आता है तो एक बार बुक को पढ़िए और वीडियो को दोबारा देखिए, क्योंकि इसी के ऊपर हमारा आगे का पूरे टॉपिक निर्भर है। तो आज के वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे, फिर नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे एक छोटा सा वीडियो रहेगा चिन्ह परिपाटी। चिन्ह परिपाटी भी जानना बहुत आवश्यक है क्योंकि चिन्ह परिपाटी हम सभी सूत्र में उपयोग करेंगे। तो नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे चिन्ह परिपाटी के बारे में। तो आज के वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, एक छोटा सा कमेंट कर दीजिए और अपने फ्रेंड लोगों को शेयर भी कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए वीडियो के साथ।